हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Anharmonic oscillator. कल वाले वीडियो लेक्चर के अंदर हमने हार्मोनिक ऑक्सीलेटर के बारे में पढ़ा था। अब चलिए अब हम शुरू करते हैं। Anharmonic oscillator क्या कहता है? Anharmonic oscillator कहता है कि जब आप किसी भी बॉन्ड को, एटम को या कोई मॉलिक्यूल है आपके पास, ठीक है, जब आप उसको स्ट्रेच करोगे मोर देन टेन परसेंट, ठीक है, मतलब ये कहता है कि मान लो ये आपके पास कोई मॉलिक्यूल है, आपने इस मॉलिक्यूल को नॉर्मल स्ट्रेच किया, कंप्रेस किया, स्ट्रेच किया, कंप्रेस किया, इसके ऊपर कोई इफेक्ट ना हुआ, कोई भी इफेक्ट इसके ऊपर नहीं हुआ, तो वो हमारा क्या था, हार्मोनिक ऑक्सीलेटर था। But in condition of the anharmonic oscillator कहता है कि जब भी आप किसी भी मॉलिक्यूल के किसी भी मॉलिक्यूल को स्ट्रेच करते हो उसकी टेन परसेंट से ज़्यादा, तो आपका बॉन्ड जो है वो ब्रेक हो जाएगा। ब्रेक होके आपका मॉलिक्यूल जो है ब्रेक होके एटम कंसिडर कर लेगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये हमारे पास कोई भी स्प्रिंग है, हमने इस स्प्रिंग को बोथ साइड से इक्वली क्या किया है, स्ट्रेच किया है। अगर इसकी स्ट्रेच होने की प्रोबेबिलिटी बस इतनी ही है, इससे ज़्यादा अगर आप इस स्प्रिंग को स्ट्रेच करोगे तो ये जो स्प्रिंग है ये टूट जाएगी एटम की फॉर्म में। सेम कंडीशन मॉलिक्यूल्स में होगा। मॉलिक्यूल जो है जब उसको टेन परसेंट से ज़्यादा स्ट्रेच या कंप्रेस किया जाएगा, उसकी मतलब टेन परसेंट से ज़्यादा, तो वो जो मॉलिक्यूल है वो एटम की फॉर्म में टूट जाएगा। अब इसकी डेफिनेशन देखिए, डेफिनेशन क्या कहती है कि the bond between atom molecule stretch for instance there point at which it's will break the molecule dissociate into the atom. ये कहता है कि जब किसी भी मॉलिक्यूल को स्ट्रेच किया जाता है for instance there come point, मतलब उसकी एक लिमिट तक जब उसको स्ट्रेच किया जाता है तब उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं होता है। बट अगर मॉलिक्यूल को उसके पॉइंट से ज़्यादा स्ट्रेच किया जाता है तो मॉलिक्यूल जो है वो डिसोसिएट हो जाएगा इनटू एटम की फॉर्म में। That all through for small compression या एक्सटेंशन ऑफ बॉन्ड, जब हम किसी भी मॉलिक्यूल्स के अंदर थोड़ा कंप्रेशन या एक्सटेंशन करते हैं तो उसके अंदर क्या होता है, may be taken perfectly elastic होता है। और लार्ज एम्पलीट्यूड, अगर आप उसको उसके टेन परसेंट से ज़्यादा स्ट्रेच करते हो तो बॉन्ड लेंथ जो होती है मच मोर कॉम्प्लिकेट हो जाएगी और बिहेवियर मस्ट बी एज्यूम्ड, और आपका जो मॉलिक्यूल है वो एटम की फॉर्म में ब्रेक हो जाएगा। अब आगे इसमें देखिए, इसमें नेक्स्ट हमारा टॉपिक आता है Morse potential curve. Morse potential curve, Morse potential curve for anharmonic oscillation के केस में, Anharmonic oscillation के केस में क्या होता है? Morse potential curve anharmonic oscillation के केस में जो ग्राफ बनेगा वो एनर्जी वर्सेस इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस के बीच में बनेगा। यहाँ पे हम रिप्रेजेंट करेंगे एनर्जी को, यहाँ पे हमारा क्या होगा, इंट्रान्यूक्लियर डिस्टेंस होगा। क्या होगा, इंट्रान्यूक्लियर।
डिस्टेंस होगा, ठीक है। जब आप इस बॉन्ड, इसका जो ग्राफ बनेगा वो कुछ इस प्रकार से बनेगा, ठीक है। क्यों ऐसा बना कि यहाँ तक आपने नॉर्मल जब बॉन्ड को कंप्रेस या स्ट्रेच किया तब तो उसके वो जस्ट लाइक एज ए, अ, मतलब हार्मोनिक के केस में ऐसा ग्राफ था, बट अनहार्मोनिक के केस में क्या है कि आपने इस बॉन्ड को, इस मॉलिक्यूल को टेन परसेंट से ज़्यादा स्ट्रेच किया तो ये जो है ऐसे ब्रेक हो जाएगा मॉलिक्यूल, और ब्रेक होने की फॉर्म में इस लाइन ऐसे निकल रही है। तो यहाँ से ये वाली जो है अपने पास वो क्या है, डी नोट है, और यहाँ से यहाँ तक मतलब v is equal to zero यहाँ पे है, वन यहाँ पे है, टू यहाँ पे है, ठीक है, थ्री यहाँ पे है। यहाँ से यहाँ तक का जो गैप है उसको हम बोलते हैं डी नोट। और डी नोट हमारे पास क्या है, D naught is the dissociation energy. ये हमारे पास क्या है, जो डी डिसोसिएशन एनर्जी है, ठीक है, क्या है, डिसोसिएशन एनर्जी है। और यहाँ से लेके यहाँ तक पूरी लाइन तक जो डिस्टेंस होती है इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं डी ई क्यू से, डी ई क्यू से। ये इसका मतलब क्या होता है, डिसोसिएशन इक्विलिब्रियम। इसको डी ई क्यू को हम क्या बोलते हैं, जो हमारा डी ई क्यू है इसको बोलते हैं डिसोसिएशन इक्विलिब्रियम। डिसोसिएशन इक्विलिब्रियम जिसको हम मोर्स डेप्थ भी बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि इसका यूज़ किसके लिए किया गया है, डेप्थ को मेज़र करने के लिए, तो हम इसको मोर्स डेप्थ भी बोलते हैं। डी नोट के लिए जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, ओमेगा ऑक्सीलेशन डिवाइड में फोर एक्स ई होता है, ठीक है। ओमेगा ऑक्सीलेशन किसको रिप्रेजेंट करता है, ये हमारे पास क्या होता है, vibrational frequency, sorry omega oscillation मतलब वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी को रिप्रेजेंट करता है। ये किसको रिप्रेजेंट करता है, वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी को रिप्रेजेंट करता है। जो ये एक्स ई है ये हमारे पास क्या है, अनहार्मोनिक कांस्टेंट है। ये हमारे पास क्या है, अनहार्मोनिक कांस्टेंट है, ठीक है। ये हमारे पास क्या होता है, मोर्स पोटेंशियल कर्व है फॉर अनहार्मोनिक के लिए आएगी कि यहाँ पे जो नॉर्मल हार्मोनिक के केस में तो हमारा ग्राफ ऐसा बना, बट अनहार्मोनिक में जब ये बॉन्ड ब्रेक हो जाता है तो ये लाइन जो है ऐसे डायरेक्ट मतलब एक डायरेक्शन में निकल जाती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कंसिडर ये मॉलिक्यूल्स किससे कनेक्ट था, एटम की फॉर्म में था। जब ये ब्रेक हो जाएगा तो ये मतलब स्ट्रेच होने के बाद जब ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा तो ये ऐसे एक साइड में ही खिंच के निकल जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा था Morse potential curve anharmonic oscillation के केस में।
टोटल डी की जो वैल्यू निकालेंगे हम, ये जो फॉर्मूला है ना D naught is equal to omega bar oscillation divide में फोर एक्स ई, ठीक है, ये मोस्ट ही इम्पोर्टेंट फॉर्मूला है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। डी नोट का डी नोट की वैल्यू एक्चुअल में हमारे पास क्या होगी, डी ई क्यू और माइनस में half omega oscillation, D E Q minus में हाफ ओमेगा ऑक्सीलेशन होगा, ठीक है, सेंटीमीटर इनवर्स की फॉर्म में। ये हमारे पास डी नोट की वैल्यू है। अब हम क्या निकालेंगे, अब हम निकालेंगे फंडामेंटल वाइब्रेशनल, सॉरी फंडामेंटल नहीं निकालेंगे, पहले हम निकालेंगे कि इसके लिए आ, मतलब Anharmonic ऑक्सीलेशन के केस में एनर्जी क्या होगी, एनर्जी का फॉर्मूला निकालेंगे। तो इसके लिए एनर्जी का फॉर्मूला क्या होगा, E V is equal to V plus में हाफ ओमेगा ऑक्सीलेशन। ये किसके केस में था, ये हमारा था हार्मोनिक ऑक्सीलेशन के केस में। बट हमने आ, मतलब नॉन रिजिड Rotator और रिजिड Rotator के केस में भी देखा था। ऐसे ही सेम हम यहाँ पे श्रोडिंगर वेव इक्वेशन को अप्लाई करवाएंगे और यहाँ पे क्या होगा, माइनस में we plus में हाफ का क्या हो जाएगा स्क्वायर और ओमेगा ऑक्सीलेशन सेंटीमीटर इनवर्स की फॉर्म में हो जाएगी, ठीक है। ये हमारे पास क्या होगी, energy for the anharmonic oscillation के केस में क्या आ गई है, एनर्जी की वैल्यू है। नेक्स्ट इसमें कहता है कि जो अपने पास वाइब्रेशनल लेवल होते हैं, इन वाइब्रेशनल लेवल के साथ जब कोई V is equal to V vibrational level से we one की तरफ जाता है तो हमें पता है वाइब्रेशनल लेवल के साथ साथ रोटेशनल लेवल भी क्या होते हैं, एसोसिएट्स होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं ये हमारे पास, क्या होते हैं, रोटेशनल लेवल है और रोटेशनल लेवल के कंबाइनेशन से क्या बनता है, एक सिंगल वाइब्रेशनल लेवल बनता है। उस वाइब्रेशनल लेवल के साथ साथ बहुत सारे रोटेशनल लेवल भी क्या होते हैं, एसोसिएट्स होते हैं। नेक्स्ट अगर हम जब वाइब्रेशनल लेवल ज़ीरो लेवल से वन की तरफ जाता है तो उसके लिए हम एनर्जी को कैसे कैलकुलेट करेंगे, E V is equal to V plus में वन बाई में टू ओमेगा ऑक्सीलेशन माइनस में we plus में वन बाई में टू का square omega oscillation X E की वैल्यू होती है। इसके अंदर हमें क्या करना है, एक बार तो पूरे के अंदर हमें ज़ीरो पुट करना है और फिर एक बार कंप्लीट में हमें क्या करना है, वन पुट करना है। कैसे पुट करेंगे, यहाँ पे देखो ज़ीरो पुट करेंगे, ज़ीरो प्लस वन बाई में टू ओमेगा ऑक्सीलेशन माइनस में ज़ीरो प्लस में वन बाई में टू का square omega oscillation X E.
अब दूसरा, अब हमें वी की जगह क्या पुट करना है, माइनस वन, वन प्लस में वन बाई में टू ओमेगा ऑक्सीलेशन माइनस में वन प्लस वन बाई में टू का square omega bar oscillation X E की वैल्यू होगी। जब आप इसको घटाओगे तो यहाँ पे आपके पास जो वैल्यू आई थ्री बाई में टू ओमेगा ऑक्सीलेशन माइनस में नाइन बाई में four omega oscillation X E, और इसके लिए वैल्यू क्या होगी, वन बाई में टू ओमेगा ऑक्सीलेशन में फोर की वैल्यू होगी, क्योंकि स्क्वायर होगा four omega oscillation X E की वैल्यू होगी, ठीक है, ओमेगा ऑक्सीलेशन एक्स ई की वैल्यू होगी। यहाँ पे अब हमें क्या करना है वो देखो, three by two omega oscillation में one by two omega oscillation को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पे वैल्यू क्या बचेगी, ओमेगा ऑक्सीलेशन बचेगा माइनस में ओमेगा यहाँ से मतलब अब nine by four omega bar oscillation X E और जो one by four omega oscillation X E की वैल्यू बची है इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ओमेगा ऑक्सीलेशन एक्स ई दोनों में है, इनको हम आगे क्या ले लेंगे, कॉमन ले लेंगे एक्स ई, और नाइन बाई फोर माइनस में वन बाई में नाइन बाई फोर माइनस में वन बाई में फोर की वैल्यू आएगी। अब यहाँ पे जब हम इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा ओमेगा ऑक्सीलेशन माइनस में one minus two X E centimetre क्या होगा, इनवर्स फॉर्म बचेगी। ठीक है, आप इस ऑक्सीलेशन की जगह ई की वैल्यू ओमेगा ई भी रख सकते हो, दैट्स भी रिप्रेजेंट ऑफ ऑक्सीलेशन रिप्रेजेंट करेगा। नेक्स्ट है, अगर आपको सिलेक्शन रूल देखना है, for selection rule for anharmonic oscillation के केस में सिलेक्शन रूल क्या होता है, delta V is equal to positive negative one, positive negative two और पॉजिटिव नेगेटिव क्या होता है, थ्री होता है। जब आप ज़ीरो से मतलब ज़ीरो लेवल से जब वन तक जाते हो, मतलब ज़ीरो वाइब्रेशनल लेवल से वन वाइब्रेशनल लेवल के अंदर जाओगे, एक बार आप ज़ीरो वाइब्रेशनल लेवल से टू वाले वाइब्रेशनल लेवल में जाओगे, ज़ीरो से आप थ्री वाले वाइब्रेशनल लेवल में जाओगे, तो तो जीरो लेवल वाला हमारा क्या है, ग्राउंड वाइब्रेशनल लेवल है। इसके अंदर पॉपुलेशन क्या होगी, सबसे ज़्यादा होगी। Population is maximum in V zero के अंदर पॉपुलेशन मैक्सिमम होगी देन वन टू थ्री वाले से। अब हमने ये वैल्यू किसकी निकाल ली है, वी ज़ीरो से वी वन की वैल्यू भी निकाल ली है और एनर्जी को भी कैलकुलेट किया है। तो ये हमारे पास किसकी वैल्यू निकल के आई है, फंडामेंटल वाइब्रेशनल की वैल्यू है। ये हमारे पास किसकी वैल्यू है, फंडामेंटल वाइब्रेशनल की वैल्यू है। और इसके अंदर जो स्पेक्ट्रल लाइन है वो सबसे ज़्यादा मिलेगी। अब अगर हमें ये किसके लिए कैलकुलेट किया था, वी ज़ीरो से वी वन के लिए। अगर हमें कैलकुलेट करना हो वी ज़ीरो से we to की तरफ, तो हम क्या करेंगे, एक बार तो वी की जगह हमें ज़ीरो पुट करना है और एक बार वी की जगह हमें टू पुट करना है। वही हमारा एनर्जी का फॉर्मूला होगा, ज़ीरो प्लस में वन बाई में टू ओमेगा ऑक्सीलेशन माइनस में ज़ीरो प्लस में वन बाई में टू का square omega oscillation X E बचेगा। इस पूरी के अंदर से हम माइनस कर देंगे टू वाली वैल्यू को, तो टू प्लस में one by two omega oscillation minus में ज़ीरो सॉरी टू प्लस में वन बाई टू का square omega oscillation X E की वैल्यू बचेगी। जब इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो आएगा टू ओमेगा ऑक्सीलेशन माइनस में one minus three X E centimetre inverse बचेगा। ये माइनस यहाँ पे नहीं आएगा, सॉरी ये गलती से लग गया, माइनस नहीं आएगा, two omega oscillation one minus में three X E centimetre inverse आएगा। किसके केस में, जब आपका वाइब्रेशनल लेवल वी ज़ीरो से we to की तरफ जाता है। और ये हमारा क्या कहलाएगा, first overtone. ये क्या होगा, first overtone होगा। ठीक है, ये क्या है, first overtone. जब वी ज़ीरो से वी वन की तरफ जाता है तो उसको फंडामेंटल वाइब्रेशन बोलेंगे। जब आपका वाइब्रेशन जीरो से लेके टू की तरफ जाता है तो वो हमारा क्या कहलाएगा, first overtone कहलाएगा। अब ऐसे ही हमारा सेकंड overtone क्या निकल के आता है, जब आप वी ज़ीरो से मतलब we ground level से वी थ्री की तरफ जाते हो तो सेम वही condition, zero plus one by two omega oscillation bar oscillation minus में ज़ीरो प्लस में one by two square omega bar oscillation X E minus में क्या करेंगे, अब थ्री पुट करेंगे, थ्री प्लस में one by two omega oscillation minus में थ्री प्लस में वन बाई टू का स्क्वायर कर देंगे। यहाँ पे क्या होगा, इस वाले का पूरे का स्क्वायर और ओमेगा ऑक्सीलेशन एक्स ई आएगा। तो जब हम इसको पूरे को सोल्व करेंगे, सोल्व करने के बाद जो वैल्यू आएगी वो आएगी three omega oscillation one minus में four X E centimetre inverse आएगा और ये हमारा कहलाएगा सेकंड overtone.
क्या है ये हमारे पास है second overtone. First overtone discuss कर लिया, फंडामेंटल वाइब्रेशन डिस्कस कर लिया, ये हमारा सेकंड overtone है। अगर ये तो थी कंडीशन जब we zero से we three की तरफ जा रहा हो, अगर आपका कोई मॉलिक्यूल we one से, मतलब वाइब्रेशन जो है वो we one से लेके किसकी तरफ जा रहा हो, we three की तरफ जा रहा हो, उस कंडीशन में हम क्या, sorry we, sorry V one से we to की तरफ जा रहा हो, जब we one से we to की तरफ जा रहा हो उस कंडीशन में हमने पहले तो पहले वाले में हमने क्या देखा है कि अगर we zero से लेके वन की तरफ जा रहा हो, जीरो से टू, जीरो से थ्री, तो ये हमारे पास क्या होंगे, अलाउड वाइब्रेशनल होंगे। क्या होंगे, ये हमारे पास अलाउड वाइब्रेशनल होता है। अब उस कंडीशन में हमने देखा था कि we zero के अंदर पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा मैक्सिमम थी, but in the conditions of the V, अगर इस कंडीशन में हम देख रहे हैं तो we one में यहाँ पे पॉपुलेशन क्या होगी, सबसे ज़्यादा होगी, population is the maximum. V one के अंदर पॉपुलेशन क्या होगी, यहाँ पे पॉपुलेशन। अब कंडीशन वही एनर्जी वाला ई वी की एनर्जी फॉर वाइब्रेशन के लिए फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे, V plus omega one plus two omega oscillation minus में V plus one by two omega bar oscillation X E की वैल्यू। यहाँ पे हम क्या पुट करेंगे, एक बार तो वन पुट करेंगे और फिर एक बार हम टू पुट करेंगे। तो वन प्लस में one by two omega bar oscillation minus में one plus one by two oscillation X E minus में इसके अंदर से हम घटाएंगे टू प्लस में one by two omega oscillation minus में टू प्लस में वन बाय टू स्क्वेयर आएगा यहाँ पे omega bar oscillation X E की वैल्यू होगी। ठीक है, तो जब हम इसको पूरे को सॉल्व करेंगे, सॉल्व करने के बाद हमारे पास वैल्यू आएगी one sorry omega oscillation one minus में फोर एक्स सेंटीमीटर इनवर्स आएगी। क्या आएगी, सेंटीमीटर इनवर्स आएगी। हमने नोट किया था कि ये किसके लिए, और ये हमारा जब कोई हमारा वाइब्रेशनल लेवल वन लेवल से सेकंड तक की तरफ जा रहा है, वाइब्रेशन वन से टू की तरफ जा रहा है, तो उस कंडीशन में ये हमारा क्या कहलाएगा, hot band होगा। और ये जो कंडीशन होगी एट the high temperature के ऊपर होगी। किसके ऊपर होगी, हाई टेम्परेचर के ऊपर होने के कारण इसको हम क्या बोलेंगे, hot band. हमारा first overtone fundamental vibration, second overtone hot band. Hot band क्या होता है कि जब कोई वाइब्रेशन वन से टू की तरफ जा रहा हो उसको हम बोलेंगे hot band. और this reaction, this condition occur at the high temperature के ऊपर ये कंडीशन होगी। हमने ऑब्जर्व किया होगा कि hot band की कंडीशंस में और delta E is equal to zero से वन वाले, जीरो से वन में जो अलाउड वाइब्रेशन था उसके लिए जो वैल्यू थी ओमेगा ऑक्सीलेशन वन माइनस में टू एक्स ई की थी centimetre inverse. Both are overall same है, मतलब दोनों में थोड़ा ही डिफरेंस है, यहाँ पे फोर है तो यहाँ पे क्या है टू एक्स ई है, दोनों के दोनों सेम ओवरऑल सेम है। तो इनके लिए जब हम स्पेक्ट्रल लाइन ड्रा करेंगे तो स्पेक्ट्रल लाइन जो है फोर वाइब्रेशनल लेवल ज़ीरो से वन के केस में और वन से टू के केस में क्या होगी, बिल्कुल सेम सी ही दिखाई देगी, थोड़ा ही डिफरेंस होता है। हम ये कह सकते हैं कि both spectral line are relate each other, both spectral line जो है एक दूसरे से रिलेट करेंगी, are relates to the each other, एक दूसरे से क्या करेंगी, रिलेट करेंगी। नेक्स्ट अब आता है कि जो हमने मतलब ज़ीरो से वन वाइब्रेशनल लेवल के लिए जो वैल्यू निकाली थी, ज़ीरो से टू के लिए, टू से थ्री के लिए, उनकी वैल्यू क्या थी, omega one omega oscillation one minus में टू एक्स ई के लिए, two omega bar oscillation one minus में थ्री एक्स ई के लिए, three omega oscillation one minus में फोर एक्स ई के लिए। इसके लिए जो वैल्यू होगी वो होगी two two eight eight six centimetre inverse होगी, लिए five six six eight centimetre inverse होगी, और इसके लिए जो वैल्यू होगी वो eight three four seven centimetre inverse होगी। सबसे मतलब स्ट्रॉन्ग इंटेंसिटी जो होगी वो ज़ीरो वाइब्रेशनल लेवल से वन वाइब्रेशनल लेवल के अंदर आएगी। सब इसकी कंडीशन में वीक इंटेंसिटी आएगी, यहाँ पे सबसे स्ट्रॉन्ग इंटेंसिटी इसकी कंडीशन में आएगी, में क्या होगी, वीक इंटेंसिटी आएगी। और थर्ड वी ज़ीरो से we to की तरफ, वी ज़ीरो से वी थ्री की तरफ, वी ज़ीरो से वी थ्री की तरफ नॉर्मली क्या होगी, बिल्कुल नेग्लिजेबल इंटेंसिटी आएगी, नेग्लिजेबल इंटेंसिटी हमें ऑब्जर्व होगी। तो ये हमारा था Anharmonic ऑसिलेशन, जिसमें सबसे पहले हमने एनर्जी को कैलकुलेट किया, सेकंड हमने फंडामेंटल वाइब्रेशन को कैलकुलेट किया, थर्ड हमने first overtone निकाला, फोर्थ हमने सेकंड overtone निकाला और फिर हमने hot bands को निकाला है। Thank you very much.